नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Dr Rajiv Sharma. आज हम बात करेंगे एक इंटरेस्टिंग डिसऑर्डर के बारे में जिसका नाम है Atypical Depression. क्योंकि एटिपिकल का मतलब क्या होता है? टिपिकल मतलब वो चीज़ें जैसी हम चीज़ों को उम्मीद करते हैं, और एटिपिकल वो चीज़ें होती हैं जैसी हम उम्मीद नहीं करते। Even I would say I am also atypical. बचपन में मुझे पता नहीं था कि नॉर्मल से बेटर वर्ड क्या होता है, कि मैं बेटर अच्छा बनना चाहता हूँ। तो बचपन में खुद मैं कहा करता था कि मैं ना एबनॉर्मल बनना चाहता हूँ, क्योंकि मैं नॉर्मल नहीं रहना चाहता। एंड Atypical Depression के सिम्टम्स कुछ हद तक मैंने भी अपने आप में फ़ील किए हैं कभी कभार, दो तीन बार खासकर लाइफ में। तो Atypical Depression में क्या होता है कि वो चीज़ें जो हमें उम्मीद नहीं होती उस तरह के लक्षण होते हैं, और वो एक्चुअली होता Depression है। एग्जाम्पल, जैसे हम उम्मीद करते हैं कि जो Depression होगा उसमें भूख हमें कम लगेगी, कि जो मन उदास है तो किसी चीज़ में मन नहीं लगेगा या खाने की इच्छा कम होगी। लेकिन इसमें क्या होता है, हमारी भाषा में इसको वर्ड यूज़ करते हैं इंग्लिश में कार्बोहाइड्रेट क्रेविंग। क्रेविंग क्रेविंग का मतलब होता है अपने आप को रोक नहीं पाते। कार्बोहाइड्रेट मतलब वो चीज़ें जो हमारा ब्लड ग्लूकोज लेवल अचानक बढ़ा देती हैं। जैसे जब भी हमें स्ट्रेस होता है तो कई बार ऐसा होता है कि हमारा बहुत खाने का मन करता है, और ख़ासकर ऐसी चीज़ें खाने का मन करता है जो मीठी होती हैं, जिनसे शुगर जो लेवल है अचानक बढ़ जाएगा। जैसे चॉकलेट्स हैं, आइसक्रीम्स हैं, पेस्ट्रीज़ हैं और बाकी चीज़ें हैं। तो आदमी बहुत कुछ खाता है। जैसे एग्ज़ाम के दिनों में आपने देखा होगा कुछ बच्चे जो हैं वो मोटे हो जाते हैं, कुछ बच्चे जो हैं वो पतले हो जाते हैं टेंशन में या स्ट्रेस में। आम इंसान के साथ भी ऐसा ही होता है। तो मैंने जब अपनी बार पहली बार मैंने अपना एम बी बी एस एग्ज़ाम दिया था एंट्रेंस के लिए, जिसमें मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था, और सेकेंड टाइम में जब मेरा सिलेक्शन हुआ तो एक साल काफ़ी स्ट्रेसफुल था। तो मेरा खुद अठारह किलो वज़न बढ़ गया था बारह महीनों में, दो मेरा सिलेक्शन हो गया। और उसके बाद जब AIIMS में मेरा सिलेक्शन हुआ तो लाइफ इतनी स्ट्रेसफुल नहीं थी। जब लेकिन AIIMS में जब मैंने कम MD का एग्ज़ाम फाइनल देना था तो मुझे थोड़ी टेंशन थी उस टाइम। तो उस टाइम जब मैंने एग्ज़ाम में पढ़ना शुरू किया तो मुझे याद था कि जब मैंने एम बी बी एस में एडमिशन के लिए एग्ज़ाम दिया था तो मेरा वज़न बढ़ गया था। And this time also I am stressed कि काफ़ी प्रेशर फील कर रहा हूँ मैं अपने ऊपर कि एग्ज़ाम किसी भी तरह से अच्छा होना चाहिए। तो दो महीने पहले जब मैंने अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ पढ़ाई करनी शुरू की तो मुझे शाम को चार पाँच बजे बड़ी ज़बरदस्त भूख लगा करती थी और दिल करता था एक चॉकलेट खाएं या आइसक्रीम खाएं, क्योंकि मेरी विल पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बट फिर भी मैं उसे कंट्रोल नहीं कर पाता था। तो एनीवे मेरा एग्ज़ाम हुआ और जिसको मैंने क्लियर कर लिया कंफर्टेबली, और उसके बाद बट मेरा दो महीने में ही आठ किलो वज़न बढ़ गया। तो फिर मैंने बाकायदा लाइब्रेरी में जाके देखा कि ऐसा क्यों होता है। तो उसमें लिखा होता है कि जब हमें स्ट्रेस होती है तो कुछ लोगों के कुछ स्टीरॉइड्स वगैरह इंक्रीज़ हो जाते हैं, उनको टेंशन में भूख नहीं लगती। कुछ के इंसुलिन सिक्रीशन जो है उनमें कुछ बदलाव आ जाता है, जिसकी वजह से उनकी ब्लड शुगर लेवल्स कम हो जाते हैं। तो अचानक हमारी ऐसी चीज़ें खाने का मन करता है कि जिससे शुगर हमारी बढ़ जाए। इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि लोग जो हैं Depression में मोटे हो जाते हैं या भूख ज़्यादा लगती है, जबकि वो इसको एंजॉय भी नहीं करते और जब भी इमोशनली परेशान होते हैं। इवन ऐसा नहीं है कि मुझे Atypical Depression था, बट ये मैंने आज भी मैं फील करता हूँ कि अगर मेरा दिन बहुत स्ट्रेसफुल रहता है तो शाम को मेरा मन करता है कि एक चॉकलेट हो जाए, या जैसे ऐड भी आती है कि किट कैट तो एक ब्रेक बनता है, तो वो भी इस बात को समझते हैं कि जब हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होते हैं और इंसुलिन सिक्रीशन ज़्यादा होती हैं या कुछ भी गड़बड़ाहट जो भी होती है, एंडोक्राइनोलॉजिस्ट लोग बेटर बता पाएंगे, तो उसकी वजह से हमें ना ऐसी चीज़ें खाने का मन करता है जिससे हमारी भूख हमेशा बढ़ जाती है। मीठी चीज़ें होती हैं जैसे शुगर कंटेंट अचानक बढ़े और अचानक बढ़ने की वजह से जब वो ड्रॉप होता है फिर प्रॉब्लम होती है, इसीलिए लोग और खाते जाते हैं और वो मोटे होते जाते हैं। उसी तरह एक और लक्षण है जो बड़ा भिन्न है, जिसको बोलते हैं नींद ज़्यादा आना। आमतौर पे हम उम्मीद करते हैं कि Depression का पेशेंट है तो उसकी नींद जो है वो कम आएगी, वो ठीक से नहीं सो पाएगा। यहाँ पे जो है जो पेशेंट है उसको नींद जो है बहुत ज़्यादा आती है। जैसे एग्ज़ाम के टाइम में हम देखा करते थे अपने टाइम में भी, और इवन मैं पढ़ाता भी हूँ पार्ट टाइम, तो बच्चे स्टूडेंट्स कंप्लेन करते हैं कि सर जिन दिनों एग्ज़ाम्स होते हैं उन दिनों दिल करता है हम सोते ही रहते हैं, किताब देखते ही नींद आ जाती है। तो भी एक तरह से बचने का तरीका है, हम स्थिति का सामना नहीं करना चाहते, तो वो भी एक एटिपिकल या जो उम्मीद ना करते उस वैसा कुछ लक्षण है। तो इसको बोलते हैं मतलब जो नींद जो है वो बढ़ जाती है, हाइपरसोमनिया। पेशेंट जो है जैसे मान लीजिए आठ घंटे सोता था तो दस बारह घंटे सोने लगता है। तो ये भी एक एटिपिकल लक्षण है कि पेशेंट को मानिए Depression हो सकता है। उसके बाद आमतौर पर Depression में क्या होता है, गिल्ट फीलिंग्स होती हैं, सेल्फ ब्लेम होता है, पेशेंट खुद को जिम्मेवार समझता है और किसी भी चीज़ के लिए अपनी गलती मानने के लिए, बिना बात के लिए भी अपनी गलती मानने के लिए तैयार होता है कि मैंने गलती की है, ये है वो है। जबकि Atypical Depression में क्या होता है, इंटरपर्सनल रिजेक्शन सेंसिटिविटी होती है। इंटरपर्सनल रिजेक्शन सेंसिटिविटी का मतलब ये है कि जब दो लोग आपस में बात करते हैं तो उनमें कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा ही कि सामने वाले को उसकी कुछ बात ठीक लगेगी और कुछ बात ठीक नहीं लगेगी, तो कुछ बात को वो सिलेक्ट करेगा, कुछ को रिजेक्ट कर देगा। जब इंटरपर्सनल रिजेक्शन सेंसिटिविटी में क्या होगा कि जब भी उसकी कोई बात रिजेक्ट होती है तो वो बहुत सेंसिटिव हो जाता है, बहुत गुस्से में आ जाता है, बहुत चिड़चिड़ा हो जाता है। तो हम तो ये उम्मीद करते हैं कि Depression में जो पेशेंट है वो दुखी होगा और अपने आप को ज़्यादा ब्लेम करेगा, बट यहाँ जो पेशेंट है वो बात बात पे जो है चिड़चिड़ा हो जाता है, गुस्से वाला हो जाता है। उसके बाद एक और इंटरेस्टिंग सिम्टम है जिसको बोलते हैं reactivity of mood is present. Reactivity of mood का मतलब है कि अगर कुछ ज़िंदगी में अच्छा होगा तो he will be able to enjoy, he will be happy. तो रिएक्टिविटी ऑफ मूड में क्या होगा कि जब भी पेशेंट जो है अगर कुछ होता है तो उसको तो वो एंजॉय कर सकता है, बट उसके कुछ देर बाद फिर वो उदास हो जाता है। जबकि हम तो ये उम्मीद करते हैं Depression में कि अगर किसी का मन उदास है तो उसका मन उदास ही रहेगा, चाहे वो अच्छी स्थिति हो चाहे वो बुरी स्थिति हो, या हम कुछ भी अच्छा हम उसके लिए करें वो खुश नहीं हो पाएगा। बट यहाँ पे क्या है, पेशेंट की लाइफ में अगर शाम को दोस्त बोलते हैं चल यार एक मूवी दिखाते हैं, तो मूवी में वो एंजॉय कर पाता है, बट आके उसका मन जो है वो दोबारा मायूस हो जाता है। तो जिसको बोलते हैं एटिपिकल साइन ऑफ Depression या Atypical Depression. इसके साथ मैं एक चीज़ और भी बताना चाहूँगा जो डायग्नोसिस में नहीं है, बट ये भी सिम्टम्स Depression के हो सकते हैं। जैसे यंग एज में क्या होता है, जो बच्चे होते हैं उनमें अगर नशे की प्रवृत्ति अचानक बढ़ जाती है या उनके बिहेवियर में बदलाव आ जाता है, जैसे बच्चे जो है नशा करने लगते हैं ज़्यादा, या ज़्यादा गुस्सा, ज़्यादा इरिटेबल हो जाते हैं, या उनकी पढ़ाई में जो है वो कमी आ जाती है। और उसके बाद इस तरह के बिहेवियर चेंजेस जो हैं भी इंडिकेशन हो सकते हैं कि जो टीनेजर है he might be going into depression, कि बिहेवियर बदल गया, नशा हो गया, सेक्सुअलिटी बढ़ गई और उसके बाद उसकी पढ़ाई में कमी आ गई। तो ये भी हो सकता है हमें लगे उस टाइम टीनेजर के चेंजेस हैं, but it can be sign of atypical depression also, कि जो पेशेंट है उसको ये Depression के लक्षण हैं और पेशेंट अच्छे से इम्प्रूव हो जाते हैं आफ्टर ट्रीटमेंट, वो काउंसलिंग है या मेडिसिन है, जो भी उसको उनको ज़रूरत है। बट ये सब चीज़ें भी समझना ज़रूरी है कि Depression उसी तरह से प्रेजेंट नहीं करता जैसा हम उम्मीद करते हैं, but is also present in a different manner, and one of the diagnostic criteria is this, that is atypical depression. तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।